आप सभी किसान भाइयों को मेरा प्यार भरा नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं मैं आप सभी का फिर एक बार नए वीडियो में। किसान भाइयों, आज हम जानने वाले हैं कि sahjan ki fasal mein ful jhad क्यों होती है और कौन-कौन से कारणों की वजह से sahjan ki fasal mein ful jhad होती है और इसको control करने के लिए हमें कौन-कौन सी दवाई का स्प्रे करना होता है, इसके बारे में इस वीडियो में हम कंप्लीट इन्फॉर्मेशन लेने वाले हैं। तो किसान भाइयों, इस वीडियो को ना भाई शुरू से अंत तक ज़रूर देखना। अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर करना और अगर आपका कोई सवाल या कोई सुझाव हो तो इस वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके अपनी राय हमें ज़रूर बताना। किसान भाइयों, सबसे पहले हम ये जानते हैं कि भाई कौन-कौन से कारणों से sahjan ki fasal mein ful jhad होती है। तो चलिए शुरू करते हैं आज के इस वीडियो को। किसान भाइयों, sahjan ki fasal mein ful jhad तीन कारणों की वजह से होती है। इसमें पहला और मुख्य कारण ये है कि रोग कीटों के अटैक के कारण sahjan ki fasal mein ful jhad बहुत ही ज़्यादा होती है। ये एक उड़ने वाले पतंग होते हैं और ये पतंग एक फूल से दूसरे फूल के ऊपर जाकर बैठते हैं और उसके अंदर का रस शोषण करते हैं। जब ये कीट रस शोषण करते हैं तो एक चिपचिपा पदार्थ छोड़ते हैं, जिसके कारण फूलझड़ बहुत ही ज़्यादा होती है। दूसरा जो कारण है किसान भाइयों, वो ये है कि ज़मीन में पोषक तत्वों की कमी के कारण भी फूलझड़ बहुत ही ज़्यादा होती है। तीसरा जो कारण है वो ये है कि मौसम में भारी बदलाव के कारण भी फूलझड़ होती है। जब तापमान 15 डिग्री से 35 डिग्री सेल्सियस होता है तो सहजन के फूल फलों में रूपांतरित बहुत ही बढ़िया तरीके से होते हैं। अगर आपके एरिया में तापमान 15 डिग्री सेल्सियस से कम है तो फूलझड़ होने की संभावना बनी रहती है। इसमें चौथा भी एक कारण है मेरे ख्याल से, वो ये है कि अगर आपके सहजन के प्लॉट में ज़्यादा पानी होता है या फिर आपका खेत नदी या नाले के किनारे पर है तो भी सहजन के प्लॉट में फूलझड़ होने की संभावना होती मेरे ख्याल से। तो किसान भाइयों, इसको control करने के लिए आपको मैं दो तीन दवाइयों के नाम बताऊंगा। अगर आप उनका इस्तेमाल करते हैं तो आप सहजन के फूलझड़ को रोक सकते हो। तो क्या है दवाई के नाम, जानते हैं आगे वीडियो में। किसान भाइयों, अगर आपके एरिया में हाल फिलहाल में भारी बारिश हुई है जिसके कारण पौधे के पत्ते पीले पड़े हुए हैं और सारे के सारे फूल झड़ चुके हैं, अभी सिर्फ कली बची है, तो आपको रेडोमिल यमझड़ का स्प्रे करना है। इस दवाई को आपको पर लीटर पानी में एक ग्राम मिला के स्प्रे करना है और प्रति एकड़ जीरो बावन चौंतीस खाद को आपको डालना है। यह खाद आपको चार किलो पर एकड़ में डालना है। यह खाद आपको आठ आठ दिन आठ दिन बाद यानी कि सोलह दिन में दो बार आपको ये खाद डालना है। इससे होता यह है कि आपके जो सहजन के पत्ते पीले पड़े हैं वो हरे हो जाएंगे और जो आपकी जो कलियां खिली है वो सारी की सारी कलियां फूल में रूपांतरित हो जाएगी।
दूसरा किसान भाइयों, अगर आपके एरिया में ठंड ज़्यादा है और सुबह सुबह धुंध गिरती है यानी कि कोहरा गिरता है, जिसके कारण जो फूल होते हैं, फूलों के जो डंडा होता है यानी कि नीचे का जो हिस्सा होता है वो पीला पड़ता है या तो फिर काला पड़कर सड़ने लगता है। तो इसको रोकने के लिए आपको जो है ना प्लानोफिक्स दवाई को आपको प्रति 20 लीटर पानी में चार एम एल डाल के स्प्रे करना है। ये स्प्रे आपको आठ आठ दिन में दो बार करना है। अगर आपके एरिया में ज़्यादा ठंड है और धुंध ज़्यादा है, कोहरा ज़्यादा गिरता है तो आपको इसका स्प्रे करना है। ये स्प्रे आपको शाम के टाइम में करना है, यानी कि चार बजे के बाद में आपको करना है। चार से छः बजे के आसपास आपका आपको जो इसका स्प्रे करे तो अच्छा रिजल्ट आपको देखने को मिलता है। तो दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप लोगों को हमारा ये छोटा सा वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो यदि पसंद आता है तो भाई वीडियो को एक लाइक ज़रूर करना। अगर आपका कोई सवाल या कोई सुझाव हो तो इस वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके अपनी राय हमें ज़रूर बताना। तो मिलते हैं आपको फिर किसी नए वीडियो के साथ, तब तक के धन्यवाद। जय जवान, जय किसान।